स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel B R lecture classes में। आज हम पढ़ेंगे मेरे प्यारे बच्चों कक्षा दस में काफ़ी मोस्ट इम्पॉर्टेंट OBJECTIVE QUESTION जो आपके परीक्षा में हर बार पूछे जाते हैं। ठीक है, ये साइंस का काफ़ी मोस्ट इम्पॉर्टेंट हमारा क्वेश्चन रहेगा। आइए देखते हैं आज का हमारा पहला क्वेश्चन है शुद्ध जल का, शुद्ध जल का पीएच मान। क्या बोला है? शुद्ध जल का पीएच मान होता है। तो बच्चों पहले बात कर लेते हैं शुद्ध जल। शुद्ध जल कहाँ पाया जाता है? जो वर्षा का जल होता है या कौन सा जल होता है? शुद्ध जल होता है। ठीक है, इसका प्रयोग कहाँ किया जाता है? इसका प्रयोग लैब में किया जाता है प्रयोग करने के लिए। ठीक है, जैसे प्रैक्टिकल वैक्टिकल करने के लिए शुद्ध जल का प्रयोग किया जाता है। आइए बात कर लेते हैं शुद्ध जल। शुद्ध जल का पीएच मान कितना होता है? शुद्ध जल का पीएच मान होता है मेरे प्यारे बच्चों सात होता है। ऑप्शन नंबर पहला सही है। ठीक है, अब बात कर लेते हैं कि कैसे पहचानेंगे। कभी-कभी देता है कि इसका पीएच मान इतना है, जैसे किसी शुद्ध जल का पीएच मान सात है तो बताइए यह अम्लीय है, क्षारीय है, उदासीन है। तो आप बस याद रखिए, जैसे सात पहले लिख दीजिएगा सात। अगर सात से नीचे आएँगे मेरे प्यारे बच्चों, सात से यदि नीचे आएँगे या सात से ऊपर जाएँगे, ध्यान से समझिएगा, यदि सात से नीचे जिसका पीएच मान सात से कम होगा, ठीक है, जिसका पीएच मान सात से क्या होगा, कम होगा, याद रखिएगा, वह क्या होता है, वह अम्ल होता है। और जिसका पीएच मान सात से अधिक होगा, मतलब इस साइड की तरफ होगा, वह क्या होगा, क्षार होगा। और जिसका पीएच मान क्या होगा मेरे प्यारे बच्चों, सात होगा, ठीक है, वह क्या होता है, उदासीन होता है। उम्मीद है आपको ये समझ में आ रहे होंगे। अगले बच्चों अगला क्वेश्चन देखते हैं। आज का क्वेश्चन नंबर हमारा सेकंड है। क्या बोल रहा है सेकंड क्वेश्चन, देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन कह रहा है मेरे प्यारे बच्चों कि शुद्ध जल का, ठीक है, शुद्ध जल होता है, ठीक है, शुद्ध जल कैसा होता है? पहला ऑप्शन है अम्लीय होता है, दूसरा क्षारीय होता है, तीसरा उदासीन होता है, चौथा इसमें से कोई नहीं। ठीक है, तो अभी हमने बताया कि जिसका पीएच मान सात हो, क्या जिसका पीएच मान सात हो वह क्या होता है मेरे प्यारे बच्चों, वह क्या होता है, उदासीन होता है। तो शुद्ध जल की बात कहा है, यहाँ पे किसकी बात कही है, शुद्ध जल की बात कही है। तो शुद्ध जल कैसा होता है, उदासीन होता है। आगे चलते हैं, आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है मेरे प्यारे बच्चों, सोडियम का परमाणु क्रमांक। सोडियम से हर कोई परिचित होगा। सोडियम का परमाणु क्रमांक कितना होता है, ये कक्षा नाइन से हम पढ़ते हुए आ रहे हैं। तो सोडियम का परमाणु क्रमांक पहला दिया है तेरह, दूसरा दिया है बारह, तीसरा दिया है ग्यारह, चौथा दिया है आठ। ठीक है, तो मेरे प्यारे बच्चों जो शुद्ध जो सोडियम का परमाणु क्रमांक होता है वो कितना होता है, ग्यारह होता है। कितना आता है मेरे प्यारे बच्चों, ग्यारह होता है, अर्थात ऑप्शन नंबर हमारा कौन सा सही होना चाहिए? ऑप्शन नंबर हमारा सी सही होना चाहिए। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं मेरे प्यारे बच्चों। आज का हमारा चौथा क्वेश्चन है जो काफ़ी इम्पोर्टेंट है, कई बार देखने को मिला है परीक्षा में। ठीक है, यदि अम्ल के साथ, ठीक है, यदि अम्ल क्षार के साथ अभिक्रिया करता है तो प्राप्त होता है, यानी अम्ल जो है अगर यदि क्षार के साथ अभिक्रिया करेगा मेरे प्यारे बच्चों तो क्या प्राप्त होगा? ठीक है, पहला नमक और जल, दूसरा लवण और जल, तीसरा सोडियम और जल, और चौथा मेरे दोस्तों क्या है, इसमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे ऑप्शन देखिए, देखा जाए तो एक प्रकार से पहला भी सही है और दूसरा भी सही है। कैसे? देखिए, प्राप्त तो होता है लवण और जल, लवण और जल, मगर देखिए नमक भी क्या है, लवण ही है। क्यों? क्योंकि जब आप कभी भी अम्ल और क्षार की अभिक्रिया कराएंगे तो एन ए सी एल ऑलरेडी लवण है और इसके बाद हमारा जल प्राप्त होता है। ठीक है, तो ऐसा ऑप्शन दिखाई देगा तो कभी ये दोनों ऑप्शन नहीं दिए रहेंगे, ये थोड़ा सा कंफ्यूज करने के लिए है। तो दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर कौन सा सही है? ऑप्शन नंबर दूसरा सही है, लवण और जल प्राप्त होता है। ठीक है, आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन, आज का हमारा पांचवा क्वेश्चन है मेरे प्यारे बच्चों, और ये आखिरी क्वेश्चन है। पांचवा क्वेश्चन क्या कह रहा है, ध्यान से समझिएगा। ट्रांसफार्मर एक प्रकार का उपकरण है जो, जो क्या करता है? पहला है शक्ति को बढ़ा सकता है, दूसरा वोल्टता को बढ़ा सकता है, तीसरा वोल्टता को घटा सकता है, चौथा बी और सी दोनों। ठीक है, तो देखिए आप लोग जानते हैं ट्रांसफार्मर से हर कोई परिचित होगा। ट्रांसफार्मर जब कभी-कभी देखते हैं कि लाइन कम हो जाता है और कभी-कभी लाइन बढ़ जाती है, कभी-कभी लाइन एक फेस में रहता है तो कहते हैं भैया लाइन हाफ है। ठीक है, तो वोल्टता कभी-कभी वोल्टता क्या हो जाती है मेरे प्यारे बच्चों, बढ़ भी जाती है, कभी-कभी वोल्टता क्या हो जाती है, घट जाती है। ठीक है, तो इसका ऑप्शन नंबर कौन सा सही होना चाहिए, डी सही होना चाहिए। ठीक है, उम्मीद है मेरे बच्चों हमारे द्वारा दी गई जानकारी से आप संतुष्ट होंगे। यदि हमारा वीडियो आपको पसंद आ रहा तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करिए। यदि हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हमारा वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।